हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही हैं, लगातार एक के बाद एक नए कदम उठाती जा रही हैं। किसानों की आर्थिक स्थिति सुधरे, उनकी सामाजिक स्थिति मजबूत हो, इसके लिए पूरी इमानदारी से काम कर रही है। साथियों, किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन कर्षी कानून लाए गए थे. मकसद ये था कि देश के किसानों को, खास कर छोटे किसानों को और ताकत मिले, उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा विकल्प मिले. बर्सों से ये मांग देश के किसान, देश के किसी विशेशग्य, देश के किसी अर्थसास्त्री, देश के किसान संगठन लगातार कर रहे थे. पहले भी कई सरकारों ने इस पर मन्थन भी किया था, इस बार भी संसद में चर्चा हुई, मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए. देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने, अनेक किसान संगठनों ने, इसका स्वागत किया, समर्थन किया, मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हुँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ. साथियों, हमारी सरकार, किसानों के कल्याण के लिए, खास कर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हित में, देश के हित में, गाउं गरीब के उज्वल भविष्च के लिए पूरी सत्य निष्ठा से किसानों के प्रती पूर्ण समर्पण भाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित्की बात हम अपने प्रयासों के बावजूत कुछ किसानों को समझा नहीं पाए कि भले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था लेकिन फिर भी यह हमारे लिए महत्वपूर्ण था कृषी अर्थसास्त्रियों ने वैज्याकिनिकों ने प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें कृषी कानूनों के महत्व को समझाने का भरपूर प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मंद से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही हमने किसानों की बातों का उनके तर्ग को समझने में भी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरां ये विशे माननीय सर्वोचे नयाले के पास भी चला गया ये सारी बातें देश के सामने हैं इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से क्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूं कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूं कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे साथियो मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरुवात करते हैं नए सिरे से आगे बढ़ते हैं साथियों आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला लिया है जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यक्ताओं को ध्यान में रखकर क्रॉप पैटरन को वैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए ऐसे सभी विश्यों पर भविश्य को धान में रखते हुए निलने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा इस कमीटी में केंद्र सरकार राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे किसान होंगे कृष्य वैज्यानिक होंगे कृष्य अर्थसात्री होंगे साथियों हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में अपनी बात समात्त करूँगा देही शिवावर मोहे इहे सुब कर्मन ते कभून न टरों हे देवी मुझे ये वर्द दिजिए कि मैं शुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटू जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिरवाद से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा मेहनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमाश्कार करूड़ कि आपके साकार